ये मेरी चार साल पहले की पिक है। यहाँ पर मेरा वेट बहुत ज़्यादा था और एक हेल्दी डाइट के साथ मैंने अपना वेट लॉस किया है। 28 केजी मैंने अपना वेट कम किया है। अगर आप भी करना चाहते हैं तो मेरे चैनल के साथ हमेशा जुड़े रहें।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, welcome back to my channel. मैं हूं राखी पंवार। आज मैं आपके लिए एक evening tea की रेसिपी लेके आई हूं। अगर आप एक हेल्दी डाइट के साथ इसको अपनी डाइट में ऐड करेंगी तो एक दिन में आपका एक किलो तक वेट कम हो सकता है, लेकिन इसको आपने एक हेल्दी डाइट के साथ ऐड करना है, तभी आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर आप एक दिन में एक किलो तक वेट कम करना चाहते हैं तो आपने अपनी पूरी डाइट को हेल्दी बनाना है। तीन से चार लीटर आपने पूरे दिन में पानी पीना है, बाहर की चीज़ों को अवॉइड करना है, तला भुना अवॉइड करना है और घर का खाना खाना है। अगर आपने कहीं शादी में, फंक्शन में जाना है और एक से दो किलो आपने वेट कम करना है तो ये वाली tea आप अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं। लेकिन जब आप इस tea को लेंगे तो आपने डिनर को अवॉइड करना है। डिनर में सिर्फ आपने पपीता खाना है। अगर इस तरीके से आप इसको अपनी डाइट में ऐड करते हैं तो एक दिन में आपका एक किलो तक वेट कम होगा। रेसिपी देख लेते हैं कि evening tea मैंने कैसे बनाई है और क्या-क्या हमें सामान चाहिए इसके लिए। उससे पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर जरूर कर लेना। evening tea बनाने के लिए मुझे यहाँ पर एक कप गर्म पानी चाहिए और आधा चम्मच चाय की पत्ती चाहिए। जो हम घर में यूज़ करते हैं चाय बनाने के लिए, वही हमें चाय की पत्ती चाहिए आधा चम्मच। और एक कप गर्म पानी में मैंने आधा चम्मच चाय की पत्ती को ऐड कर दिया है और उसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। चाय पत्ती में antioxidant, anti ageing property, anti inflammatory गुण बहुत अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं, जो हमारी स्किन को, हमारी हेल्थ को स्वस्थ रखने में और हमारी स्किन पर चमक लाने में हेल्प करते हैं। चाय पत्ती में कैफीन होता है जो हमारी स्किन से मुहासों को ठीक करने में हेल्प करता है और हमारी स्किन को यंग रखने में हेल्प करता है। ये tea अगर आप रेगुलर अपनी डाइट में ऐड करते हैं तो आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा ग्लो नज़र आने लगेगा। और अगर आपके फेस पर दाग धब्बे हैं, मुहासों के निशान हैं, झाइयाँ हैं, पिंपल हैं, आंखों के नीचे डार्क सर्कल हैं, तो वो भी आपको कम होते हुए नज़र आने लगेंगे। और चाय पत्ती डालकर मैं इसको दो मिनट के लिए साइड में रख दूंगी और दो मिनट के बाद मैं इसको स्ट्रेन कर लूँगी। और tea बनाने के लिए आपने गर्म पानी का यूज़ करना है। और स्ट्रेन करने के बाद मैं इसमें आधा चम्मच नींबू का रस ऐड करूंगी और इसमें हमने कुछ भी और ऐड नहीं करना है। इसको मिक्स करना है और हमने इसको पीना है। इसको पीना कब है? आपने इसको शाम को पीना है। डिनर और लंच के बीच का जो टाइम होता है तब आपने इसको पीना है। अगर आप चाहते हैं कि वेट लॉस के साथ आपकी स्किन भी हेल्दी रहे, ग्लोइंग रहे, तो ये tea आपने कम से कम पंद्रह दिन तक अपनी डाइट में ऐड करनी है। जब आप इसको ऐड करके रखेंगे तो आपको अपनी स्किन पर और अपनी हेल्थ पर बहुत ज़्यादा फ़र्क दिखेंगे। आपको वेट लॉस में भी हेल्प मिलेगी और आपकी स्किन भी ग्लोइंग हो जाएगी। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को शेयर कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.